Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्वर, या जिनको हम इंग्लिश में वॉवल्स भी बोलते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि स्वर क्या होते हैं, क्योंकि स्वरों की जो है अपनी मात्राएँ होती हैं और जिस पे जो है पूरी हिंदी भाषा टिकी हुई है। तो जब भी आप बच्चों को जो है स्वर या हिंदी Varnamala करवाएँ तो सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि वर्ण क्या होते हैं और स्वर क्या होते हैं, ठीक है। तो वो बेसिक चीज़ जो है वो बच्चों को आनी चाहिए। स्वर कितने हैं, कितने प्रकार के हैं, उनकी मात्राएँ कैसी हैं, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जब आप एक बच्चे को जो है हिंदी भाषा सिखा रहे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि वर्ण क्या होते हैं। वर्ण को हम लेटर भी बोलते हैं। तो भाषा की वे छोटी से छोटी जोनी जिसके हम टुकड़े ना कर सके उनको वर्ण कहते हैं। तो वर्ण जो है टू टाइप्स के हैं। तो फर्स्ट टाइप जो है वो है स्वर। अब स्वर क्या होते हैं? स्वर है जो वर्ण बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से बोले जाते हैं और इनको हम इंग्लिश में vowels भी कहते हैं। वर्ण को हम लेटर कहते हैं। तो vowels की डेफिनेशन क्या हुई? The letter which pronounce without the help of any other letter, उनको हम स्वर कहते हैं। तो स्वर जो है हिंदी Varnamala में कितने स्वर हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो हिंदी Varnamala की बात करें तो हिंदी Varnamala में ग्यारह हमारे पास स्वर हैं। कौन कौन से हैं और हम कैसे उनको जो है प्रोनाउंस करते हैं। तो हिंदी Varnamala में ग्यारह स्वर हैं जिनको हम इंडिपेंडेंटली प्रोनाउंस करते हैं, स्वतंत्र रूप से प्रोनाउंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है अ, आ, इ, छोटे ई, ई बड़ी ई, उ, छोटा उ, ऊ बड़ा उ, री। अब आपने देखा होगा ये फर्स्ट लाइन लिखी होती है अ, आ, इ। इंग्लिश में भी हम लिख सकते हैं अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री। तो आपने जो है बच्चों को ऐसे सिखाना है कैसे इनको बोल सकते हैं। तो ये जो है छोटी ई, ये बड़ी ई। अब बहुत सारे बच्चे इन दोनों में कंफ्यूज रहते हैं, तो आप बच्चों को ये समझाएँ कि ये जो ई की जो साउंड है, इसमें ई की जो साउंड है वो छोटी है, मतलब कि बहुत ही कम टाइम लेती है, ठीक है। और बड़ी ई की मात्रा जो है थोड़ा टाइम लेती है बोलने में, जैसे कि ई, इनका उच्चारण करते समय हमें बहुत कम समय लगता है। ई ई, सेम छोटे ओ और बड़े उ में है, ठीक है। और जो री है उसको हम जो है अर्ध स्वर के नाम से भी जानते हैं, अर्ध स्वर। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अर्ध स्वर जो है किसे बोलते हैं, तो री को जो है अर्ध स्वर भी हम बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास ए, आई, आई, ओ, आओ। तो आप देख सकते हैं कि इनका प्रोनाउंसिएशन जो है कैसे किया गया है। अ, आ। जब भी आप इनको बोल रहे हैं तो हम किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ले रहे हैं, मतलब कि किसी अन्य वर्ण की जो है साउंड नहीं आ रही है, ठीक है। तो यही डिफरेंस है स्वर और व्यंजन में। जब हम व्यंजन की बात करते हैं तो वहां पे जो है किसी दूसरे वर्ण की साउंड निकलती है, जैसे क, अ की साउंड हमेशा उनके साथ होती है। तो सेम स्वर में जो है किसी अन्य वर्ण की हम सहायता नहीं लेते हैं। तो ये हो गए हमारे पास स्वर। अब बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन है कि मैम आपने ये ग्यारह स्वर लिख दिए, अंग और अह की बात नहीं की, वो भी तो स्वरों में ही आते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं जो अंग और अ है वो स्वर और व्यंजन दोनों ही नहीं है, उनमें जो है वो एक कड़ी है स्वर और व्यंजन के बीच में, उनको कहते हैं हम अयोगवाह। वो हम मैं करवाऊंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। और इनकी मात्राएं भी आपको डिटेल में कैसे करवानी है, कि किस तरीके से करते हैं, वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी हमें क्लियर हो गया कि स्वर क्या होते हैं। अब इसके प्रकार कितने टाइप्स के हैं स्वर। अब इनको जो है दो आधार पे हमने डिवाइड किया है। फर्स्ट जो है, अब हम पहला तरीका अब हम करते हैं उच्चारण के स्थान, उच्चारण के आधार पर। उच्चारण के आधार पर स्वर कितने टाइप के हैं, तो हम उच्चारण के आधार पे अगर देखें तो उच्चारण के आधार पर जो है ये तीन टाइप्स के हैं। फर्स्ट जो है वो है ह्रस्व स्वर। फर्स्ट टाइप जो है वो है ह्रस्व स्वर। सेकंड है दीर्घ। थर्ड है हमारे पास प्लुत स्वर।
अब इसको ट्रिक बहुत ही इजी है, अगर आपको ये याद नहीं रहते हैं कि उच्चारण के स्थान पे कितने भेद हैं तो उच्चारण के आधार पे हमारे पास तीन भेद हैं। तो कैसे करोगे? जैसे हम कई बार बोलते हैं हद पार हद पार कर दी तूने तो वही है ह से ह्रस्व स्वर, द से दीर्घ स्वर, प से प्लुत स्वर। अब ह्रस्व स्वर को जो है हम एक मात्रिक स्वर भी कहते हैं, एक मात्रिक स्वर भी कहते हैं, और इसको लघु स्वर, लघु। तो इसको जो कई बार पूछ लिया जाता है कि लघु स्वर क्या होते हैं तो आपको कंफ्यूजन होगी कि मैम ने तो ह्रस्व स्वर करवाया था, लघु तो हमें करवाया नहीं। तो इसी को जो है हम लघु स्वर भी बोलते हैं, एक मात्रिक स्वर भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो क्या होता है, इन वर्णों में जो है केवल बहुत कम समय लगता है इनका उच्चारण करते समय, ठीक है। और एक मात्रिक क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन वर्णों में केवल एक मात्रा होती है, ठीक है। इन वर्णों में एक मात्रा है इसलिए एक मात्रिक कहा जाता है। ह्रस्व क्यों बोलता है? उच्चारण करते समय जो है बहुत कम टाइम लगता है। फॉर एग्जाम्पल अब मैं बोलती हूँ अ, इ, उ और री। तो आप देख सकते हैं कि इनको बोलने के लिए आपको बहुत कम टाइम लगता है, ठीक है। और एक मात्रिक है इसलिए इनको एक मात्रिक भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये कितने नंबर में है? अब पूछा जाता है ह्रस्व स्वर कितने हैं हमारे पास, ये हैं चार। अब नेक्स्ट की बात करते हैं हम दीर्घ स्वर की बात करते हैं। अब दीर्घ स्वर को जब भी हम उच्चारण करते हैं, इन वर्णों का जब भी उच्चारण करते हैं तो ह्रस्व स्वर से दुगना टाइम लगता है, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पे सिर्फ एक मात्रा जो है होती है तो यहाँ पे दो मात्रा होती है, ठीक है। तो दो मात्राओं का टाइम जो है इनमें लगता है। तो फॉर एग्जाम्पल आ, ई, उ, ए, आई, ओ, आओ। तो इनमें सब में जो है दो दो मात्राएं लगी हुई हैं, इसलिए जो है इनको हम दीर्घ स्वर भी कहते हैं। और ये कितने नंबर में है? ये सात होते हैं, सात सात। अब आप पूछोगे कि मैम दो मात्राएं कहाँ लगी हैं इनको, क्यों? क्योंकि हमारे पास अगर आप देखते हैं तो आ कैसे बना हुआ है हमारे पास, आ आ कैसे बना है, अ प्लस अ को ज्वाइन करके हमारे पास आ बना है, ठीक है।
ई प्लस ई को ज्वाइन करके ई बना है, ठीक है। उ प्लस उ को ज्वाइन करके हमारे पास ऊ बना है। तो ये हो गए ना दो दो मात्राएँ, इनको ज्वाइन करके जो है ये बने हैं, इसलिए इनको द्विमात्रिक शब्द भी कहा जाता है। इनको एक मात्रिक, क्योंकि ये सिर्फ एक मात्रा इनमें होती है, इनमें दो मात्रा होती है। तो I hope आपको दीर्घ स्वर भी पता चल गया और ह्रस्व स्वर, जिनमें उच्चारण में कम समय लगता है, बहुत कम समय लगता है, जिनमें दुगना टाइम लगता है, उसको दीर्घ स्वर कहते हैं। अब प्लुत स्वर की अगर बात करें तो इनको बोलने में जो हमारे पास ह्रस्व स्वर से तिगुना टाइम, मतलब कि तीन गुना टाइम लगता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलती हूँ ओम। ओम की ध्वनि आपने सुनी होगी, तो बहुत ही लंबी होती है, तो इनको बोलने में जो है तीन गुना टाइम हमारा लगता है। अब अगर हम ओम को जो है तोड़ें तो कैसे बनेगा ये? अ प्लस ओ प्लस म, ये है हमारे पास ओम। ओम की ध्वनि जो है बहुत लंबी होती है, तिगुना समय लगता है। तो ये तो हो गया फर्स्ट इसका कि उच्चारण के आधार पे जो है आ, स्वर कितने हैं, तो उच्चारण के स्थान आधार पे जो है स्वर है हमारे पे, हमारे पास तीन टाइप के। अब हम करते हैं रचना के आधार पे जो है स्वर कितने टाइप के हैं। रचना के आधार पर, तो रचना के आधार पे जो है हमारे पास जो है दो टाइप के स्वर हैं। फर्स्ट है, टू टाइप्स होती है रचना के आधार पर। फर्स्ट है मूल स्वर और सेकंड है हमारे पास संयुक्त स्वर। मूल स्वर और संयुक्त स्वर। अब मूल स्वर आप पूछोगे मूल स्वर क्या होते हैं, तो मूल स्वर होते हैं बे स्वर जो किसी अन्य स्वरों के मिलाने से नहीं बने। ठीक है, रचना मतलब किस तरह से स्वरों को कंस्ट्रक्ट किया गया है, किस किस के मिलने से स्वर बने हैं। तो मूल स्वर में जो है क्या होता है, वो स्वर जो किसी अन्य स्वर के मिलाने से नहीं बने, अन्य स्वर के मिलाने से नहीं बने, उनको बोलते हैं हम मूल स्वर। फॉर एग्जाम्पल जो फर्स्ट हमारे पास जो थे, कौन सा स्वर था, ह्रस्व स्वर, अ इ, उ, री। ये चारों के चारों जो है हमारे पास जो है मूल स्वर हैं, जो हमें किसी अन्य स्वर के बनाने से नहीं मिले हैं, ये बिना मिलाए मिल गए हैं। अब सेकंड है संयुक्त स्वर। अब संयुक्त स्वर ऑब्वियसली अपोजिट ही होगा, जो स्वर अन्य किसी स्वर के मिलाने से बने हैं। फॉर एग्जाम्पल अब मैं बात करती हूँ हम यहाँ पे ए, आई, ओ, औ की। तो हम अगर बात करते हैं ए की, ए कैसे बना है? इन स्वरों को मिलाने से हमारे पास ए बना है। आई कैसे बना है? इन स्वरों को मिलाने से हमारे पास आई बना है। ओ कैसे बना है? ये बना है ओ हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ पे क्या देखा हमने कि कि यहाँ पे जो है दो या दो से ज्यादा स्वरों के जो मिलने से बनता है उनको हम संयुक्त स्वर बोलते हैं। और मूल स्वर क्या होते हैं? जिन स्वरों को जो है किसी अन्य स्वर के मिलाने से नहीं बनाया जाता। ठीक है, तो अ, इ, उ, री। तो ये है रचना के आधार पे हमारे पास दो टाइप्स हैं, मूल स्वर, संयुक्त स्वर। और उच्चारण के आधार पर हमारे पास तीन टाइप्स हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। तो I hope आपको जो है स्वर का कंसेप्ट क्लियर होगा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much friends.